नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका हमारे unique online guru चैनल में। जैसा कि मित्रों आपको हम वादा किए थे कि ये बताएंगे कि ओ लेवल में रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं, प्रैक्टिकली हम आपको बताएंगे। अभी पूरा वीडियो आप आखिरी तक देखते रहिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए दोस्तों कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं, अब अपने वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। हम लोग देखते हैं कि कैसे हम लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं ओ लेवल में। हम लोग पूरा डिटेल्स में जानेंगे, एक एक फॉर्म को फिलअप करना, एक एक कॉलम को फिल करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम किसी ब्राउजर को ओपन करेंगे। इसकी वेबसाइट होती है student dot NIELIT dot G O V dot in, इसकी वेबसाइट होती है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपके सामने सबसे पहला नोटिफिकेशन दिखेगा कि आपको क्या-क्या नए नोटिफिकेशन आए हुए हैं नाइलेट के। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, जो भी नोटिफिकेशन आपको देखना है आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ से जाएंगे और यहाँ सीधे लिखा हुआ है अप्लाई ऑनलाइन। क्या लिखा हुआ है? अप्लाई ऑनलाइन। तो अप्लाई ऑनलाइन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके पास एक नया पेज खुल जाएगा और उस नए पेज पे आपको जो जो फॉर्म फिल करना चाहते हो, चाहे वो ओ लेवल हो, ए लेवल हो, बी लेवल हो, सी लेवल हो, चाहे वो B C C, triple C, triple C हो, चाहे ट्रिपल सी पी हो, चाहे ई सी सी हो, कुछ भी हो, कोई भी फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आप उस फॉर्म को फिल कर सकते हैं यहाँ से। दोस्तों नाइलेट के सारे फॉर्म यहाँ से फिल होते हैं। तो हम लोग बात करते हैं ओ लेवल पे। तो जैसे ही हम लोग ओ लेवल पे यहाँ क्लिक करेंगे हमारे पास एक पेज खुलेगा जहाँ पे हमें डिक्लेरेशन फिल करना होगा, एग्री एंड प्रोसीड। क्या करना होगा? Agree and proceed. जैसे ही हम लोग यहाँ पे एग्री एंड प्रोसीड करते हैं हमारे पास देखिए फॉर्म खुल जाता है, पूरा रजिस्ट्रेशन का फॉर्म यहाँ पे खुल गया दोस्तों। इसके बाद क्या करेंगे हम, जुलाई 2020 ये आपको बता रहा है, ओ लेवल है, ठीक है, डायरेक्ट कैंडिडेट है या इंस्टीट्यूट थ्रू इंस्टीट्यूशन है। तो जिस आपके थ्रू भरना चाहते हैं, अगर इंस्टीट्यूशन है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है ही नहीं है। अगर आप डायरेक्ट हैं तभी आपको यहाँ फॉर्म फिल करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे हम लोग जाएंगे, श्री श्रीमती जो भी है, हमने यहाँ पे डाला श्री, और मान लीजिए हमने कुछ भी डाल दिया भाई, आ, मैं अपना नाम ही डाल देता हूँ, ठीक है, मैं अपना नाम डालता हूँ ratnakar upadhyay। हमने क्या कर दिया यहाँ पे अपना नाम फिल कर दिया। फिर यहाँ पे मैं आ, कोई भी अपने पापा का नाम फिल कर देता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे मैं कोई भी नाम फिल करता हूँ, अपने नाम के बजाय मैं कुछ भी रमेश लिख देता हूँ, ठीक है, रमेश लिख देता हूँ, रमेश सिंह। और पिता का नाम लिख देते हैं महेश सिंह। क्या लिखते हैं हम लोग पिता का नाम? कुछ भी लिख देते हैं, सब हमारे हाथ में होता है कि हम लोग क्या लिख रहे हैं। हम लोग लिख दिए महेश सिंह। माता का नाम लिख देते हैं रीना देवी। बात समझ में आई? क्या लिखते हैं हम लोग? रीना देवी हम लोग लिख देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग मेल या फीमेल क्या है, इसका किसका फॉर्म हम लोग भर रहे हैं, यहाँ पे उसको चूज़ करेंगे। फिर यहाँ अगला है हमारा डेट ऑफ बर्थ। क्या है यहाँ? डेट ऑफ बर्थ है। तो इस कंडीशन में या तो आप टाइप कर दीजिए या तो डायरेक्टली आप यहाँ पे दिया हुआ है हमारा कैलेंडर, यहाँ पे कैलेंडर को सेलेक्ट कर लीजिए। तो कैलेंडर को सेलेक्ट करने के बाद आप क्या करेंगे, यहाँ 1999 फरवरी 1 2 जो भी आए आपके समझ में, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो रियल, उसी को यहाँ पे आप लोग डालेंगे, ठीक है। सिंगल, मैरिड, डिकवर्ड क्या है, विडोवर्ड, जो भी है आपका, आप यहाँ पे डाल सकते हो। सिंगल डाल सकते हो, मैरिड डाल सकते हो। यार इतनी उम्र वाले की तो शादी नहीं होती है, लेकिन आजकल कुछ भी संभव है, ठीक है। तो उस पर आप लोग सिंगल, मैरिड जो भी डालना चाहते हैं डाल दीजिए। कैटेगरी की बात कर लिया हमने, सामान्य category, general, S C, S T जो भी है आपका, आप यहाँ पे अपना फुल फिल कर सकते हो। अगर वो बंदा विकलांग है, दिव्यांग है तो यहाँ पे डाल सकते हो। पूर्व सैनिक है तो यस नो यहाँ पे कर सकते हो आप। रिलीजन की बात हुई तो हिंदू, क्रिश्चियन, इस्लाम, सिख जो भी है आपका, आप अपना रिलीजन यहाँ पे फिल कर दीजिए। फिर यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए, जैसा कि मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। और यहाँ पे Ramesh at the rate Gmail dot com, कोई भी जीमेल डाल देते हैं हम लोग, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे एड्रेस डाल देते हैं। जैसे मान लीजिए हमने डाल दिया 1 2 3 ए बी, कुछ भी अपना एड्रेस है जो भी हमारा ए बटा ए पंद्रह जो भी है उसको फिल कर देंगे। फिर यहाँ पे हम लोग डाल देंगे ए डी ए कॉलोनी भर देंगे, कुछ भी भर सकते हैं, आपके अंडर में है ये सारी चीज़ें। फिर हम लोग डिस्ट्रिक्ट डाल देंगे, एड्रेस डाल देंगे, सिटी डाल देंगे, ठीक है। फिर यहाँ से हम लोग सेलेक्ट करेंगे स्टेट को। क्या करेंगे, सेलेक्ट स्टेट को सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे हम लोग डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे पिन कोड। और ये दोस्तों जो हमारा करस्पॉन्डेंस एड्रेस पूछ रहा है, ये परमानेंट एड्रेस अगर करस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है अगर, तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक फुलफिल हो जाएगा। और अगर सेम नहीं है तो आप लोगों को फिर से करना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे सेम एज परमानेंट एड्रेस आप कर देंगे ऐसे, ठीक है। हायर एजुकेशन पूछेंगे तो हायर एजुकेशन जो है टेन प्लस टू हो जाएगा। उत्तीर्ण वर्ष 2015 डाल देंगे। और ये जो एक्सपीरियंस पूछता है, इसमें एक साल का अनुभव डालना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप एक साल का अनुभव नहीं डालते हैं तो कोई मतलब नहीं है, आप फिर कुछ कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, आपका फॉर्म कंप्लीटली फिलअप नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप लोग जानते हो कि जो है यहाँ पे जो जो कॉलम्स दिए हुए हैं सब अनिवार्य हैं फुलफिल करना दोस्तों, तो यहाँ पे डालना अनिवार्य है एक साल का, ठीक है। फिर यहाँ आधार कार्ड डालेंगे हम लोग, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, जो भी आपका आधार कार्ड है आप लोग अपना आधार कार्ड फुलफिल कर देंगे। फिर यहाँ से हम लोग फ़ोटो, जैसे ही हमारे पास कोई फ़ोटो का आएगा तो हम लोग कोई भी एक फ़ोटो उठा लेंगे और थोड़ा सा हम लोग माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस से इसको क्रॉप कर लेंगे। कैसे क्रॉप करते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पे, ये आप लोग देख लीजिए आज, ठीक है। ये भी आप लोगों को इसमें देखने का मौका मिल जा रहा है। जैसे मान लीजिए ये हैं, इतने स्मार्ट दिख रहे हैं ये, ठीक है, इनको मान लीजिए डालना है उसमें, बात समझ में आई, इसमें इनको डालना है। पहली बात तो इनका इतना बड़ा नाम है कि ये नहीं लेगा, तो हम लोग एफ टू से करके जो भी ये कुछ भी डाल देंगे वन टू, ठीक है। फिर यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे, इनका फ़ोटो आ गया। अब इनका चाहिए हमें सिग्नेचर, तो सिग्नेचर आप लोगों को पता है कि थोड़ा लंबा होता है, थोड़ा चौड़ा होता है और जो है क्या होता है, लंबाई थोड़ी इसकी कम होती है। तो हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा इसके अकॉर्डिंग कट कर लेंगे। यहाँ से कैसे कट करते हैं ये भी मैं आप लोगों को सिखा दिया हूँ, अब आगे ज़्यादा बताने की ज़रूरत हमें नहीं है। तो हम यहाँ से क्या किए, सिग्नेचर के बराबर में इसको कट कर लिए और यहाँ से सेव करके कट कर दिए। तो हम यहाँ से सिग्नेचर भी दे दिए इनको, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या चाहिए इनको, थंब चाहिए दोस्तों। क्या चाहिए इनको, थंब चाहिए। तो थंब यहाँ से हम लोग कट कर लेते हैं। देखो हम सब कुछ एफ टी पी पे बना रहे हैं, किसी का पर्टिकुलर कोई फ़ोटो, कोई सिग्नेचर, कोई थंबनेल नहीं डाले हैं, तो इसलिए सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, माउस को थंबनेल बना लेते हैं और यहाँ से क्या करेंगे हम लोग कट करके थंबनेल डाल देते हैं। बात समझ में आ रही है ना। हम लोग यहाँ से थंबनेल डाल देंगे। फिर उसके बाद अमोल ऑन चीक, हम एक कट मार्क ऑन हेड, जो भी है हमारे पास, स्पॉट ऑन हैंड, जो भी है, जो भी मार्क्स आप लोगों के बॉडी पे है उसमें से कोई एक मार्क्स चूज़ कर लीजिए। और फिर उसके बाद करना क्या है, कुछ नहीं, फिर कैप्चा यहाँ पे फिल करिए, थ्री सेवन डालिए और फाइव एट है तो फाइव एट फिल करके डिक्लेरेशन फिल करके सबमिट करना। तो एक बार फिर से आप समझ लीजिए, यहाँ पे जुलाई है, डायरेक्ट कैंडिडेट है, रमेश सिंह नाम है, महेश सिंह पिताजी का नाम है, Reena Devi date of birth ये जनरल है, सिंगल है, ये इनकी शादी अभी नहीं हुई है, हिंदू धर्म के हैं, मोबाइल नंबर ये है, जीमेल आईडी ये है, ये अपना एड्रेस लाइन है। फिर एडीए कॉलोनी जौनपुर इलाहाबाद, इनका जो स्टेट है वो है उत्तर प्रदेश इलाहाबाद, रहने वाले इलाहाबाद के, इनका पिन कोड है ये। फिर परमानेंट एड्रेस भी सेम है तो हमने यहाँ क्लिक कर दिया, ऑटोमेटिक सेम ले लिया। यहाँ टेन प्लस टू दिया हुआ है तो यहाँ पे क्लिक कर लिए, दो हज़ार पंद्रह एक है। फिर आधार कार्ड है, यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डाल दिया, यहाँ फोटो सिग्नेचर थंब डाल दिया। और यहाँ पे कोई हमें एक मार्क देना पड़ता है, बॉडी में जो चिन्हित मार्क हो वहाँ पे देना पड़ता है। फिर यहाँ कैप्चा फुलफिल करेंगे, यहाँ पे डिक्लेरेशन ओके करेंगे और सबमिट कर देंगे। बात समझ में आई। तो देखिए यहाँ क्या कह रहा है, थंबनेल का जो नाम है बहुत ही ज़्यादा लंबा हो गया था, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोग, थंबनेल का जो नेम है उसको थोड़ा शॉर्ट कर लेंगे, क्योंकि नाम ज़्यादा लंबा रहेगा तो भी वो एक्सेप्ट नहीं करता है। बात समझ में आई? एक्सेप्ट भाई नहीं करता है, तो इसका भी नाम हम लोग शॉर्ट कर लेते हैं ताकि हमें कोई प्रॉब्लम ना झेलनी पड़े, ठीक है। फिर हम लोग यहाँ थंबनेल, हमारा माउस था ना, आप लोगों को याद है कि हमारा माउस थंबनेल इतना बड़ा नाम है, हे भगवान बहुत बड़ा नाम है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग वन टू थ्री फोर कर देते हैं, यहाँ पे ओके करते हैं और जैसे ही हम लोग six eight two six six seven डालते हैं, डिक्लेरेशन करते हैं सबमिट, हमारा फॉर्म फिल हो जाएगा, ठीक है। देखिए रजिस्ट्रेशन हो गया है इनका, कितना स्मार्ट फोटो आ गया, ये रजिस्ट्रेशन नंबर है, इतना डेट और टाइम है, ये सब कुछ उनको मिल गया है। और यहाँ पे हम लोग सबमिट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप चाहें तो प्रिंट ले सकते हैं कंट्रोल पी से, किससे? कंट्रोल पी आपके पास एक बटन होती है, कंट्रोल पी से आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद जैसे ही ये प्रिंट का ऑप्शन आया, पर चाहते हो रजिस्ट्रेशन को प्रिंट करना तो बिल्कुल आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से कैंसिल कर दीजिए और फिर सबमिट कर दीजिए। क्या करना है? फिर सबमिट करना है। अब देखिए हमारे पास पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है, सी एस सी और एस पी वी है, फिर नेफ्ट आर टी जी एस है, ऑनलाइन है। तो ऑनलाइन आप किससे पे करना चाहते हो? पे ऑनलाइन पे आप यहाँ पे क्लिक कर दो। जब ऑनलाइन पे पे क्लिक करोगे तो आपके पास debit card, credit card, ATM pin से, नेट बैंकिंग, क्यूआर, यूपीआई, सारे ऑप्शंस यहाँ पे क्लियर हैं दोस्तों, ठीक है। तो हम लोग नेट बैंकिंग से स्टेट बैंक इंडिया पे जाके पेमेंट करेंगे। फिर क्या करेंगे भाई, यहाँ पे हम लोगों को डालना पड़ेगा आईडी और पासवर्ड। तो फिर हम आराम से यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आसानी से पेमेंट कर सके और उसके बाद रिसीविंग ले सकते हैं। तो हमारा फॉर्म हो जाएगा रजिस्ट्रेशन यहाँ से कंप्लीट। बाकी अगर आप लोगों को कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए इसमें तो बाकी आप लोग हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। हमारा डिस्क्रिप्शन में दिया गया लिंक है और हमारे पास व्हाट्सअप नंबर भी दिया गया हुआ है, तो आप लोग कांटेक्ट करिए फॉर मोर इन्फॉर्मेशन नाइलेट। और अगली वीडियो हमारी होगी आईडी पोर्टल कैसे बनाते हैं, हम लोग एग्जामिनेशन फॉर्म को कैसे लॉक करते हैं, फुल डिटेल में हम लोग बताएंगे दोस्तों। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और अगर ये वीडियो देख अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।